नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिंटू कुमार और मैं अपने सहयोगी मुरारी लाल मीणा के साथ आज ग्राम पंचायत मिनी सचिवालय नारायणपुर में खड़ा हुआ हूं। और आप देख सकते हैं इस समय जो चल रहे हैं प्रशासन गांवों के संग शिविर चल रहे हैं, जो कि 2 अक्टूबर से मुख्यमंत्री के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था और हर ग्राम पंचायत में प्रशासन गांवों के संग जो शिविर चल रहा है इसमें वो 22 विभागों के कार्य हो रहे हैं। नारायणपुर में 16 दिसंबर को ग्राम पंचायत जो राजीव सेवा केंद्र है यहाँ पर शिविर का आयोजन होने जा रहा है। उसकी तैयारियां ग्राम पंचायत नारायणपुर के द्वारा जोर शोर से की जा रही है। मैं आपको बता दूं कि फिलहाल जो यहाँ पर राजस्व विभाग के द्वारा नारायणपुर कस्बे में कितनी आबादी है इसका सीमा ज्ञान पटवारियों के द्वारा किया जा रहा है। तहसीलदार के द्वारा भी पूर्ण रूप से निगरानी बनी बनाई हुई है यहाँ पर कि किस तरीके से जो राजस्व विभाग के जो कार्य हैं, अधिक से अधिक यहाँ के जो सरपंच से हमारी जिस तरीके से बात हुई थी उनका यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीमा ज्ञान करवा के और ग्रामीणों को पट्टे सौंपे जाएं ताकि उनको कुछ राहत मिल सके। और भी काफ़ी काम है, जैसे पालनहार है, लगभग 22 विभागों के कार्य हैं। और भी हम ज़्यादा जानकारी इससे संबंधित हमारे सहयोगी हैं जो कि स्टाम्प वेल्डर हैं कमलेश कुमार गुजर, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। ये यहीं पर तहसील में ही रहते हैं, जो कि इनको अधिक जानकारी है किस तरीके से कार्य करवा सकते हैं, क्या-क्या कार्य होने जा रहे हैं प्रशासन गांव के संग शिविर में। और इससे पहले मैं कमलेश जी के पास आपको लेकर चलूं उससे पहले मैं एक बार बता दूं, 10 दिसंबर को ग्राम पंचायत कोलाडा में भी प्रशासन गांव के संग शिविर होने जा रहा है, उसकी तैयारियां भी जोर शोर से की जा रही है। और एक मैं महत्वपूर्ण बात यहाँ के जो ग्रामीण हैं उनको मैं बता दूं, अगर आप पट्टा बनवाना चाह रहे हैं तो ज़रूर आप पट्टे के लिए, पट्टा फाइल के लिए आवेदन नारायणपुर ग्राम पंचायत में कर सकते हैं। उसके लिए एक ग्राम पंचायत के द्वारा निर्धारित फीस भी रखी गई है। तो आप जल्द से जल्द अगर पट्टे की आवेदन की आवेदन कर सकेंगे तो जल्द आपका शीघ्र पट्टा बन पाएगा, क्योंकि जिस तरीके से जो सीमा ज्ञान हो रहा है उसके लिए यहाँ से टीम गठित की जाएगी और टीम डोर टू डोर जाकर जहाँ पर जिन लोगों ने पट्टा आवेदन किया है वहाँ सर्वे करेगी, वहाँ पर नाप तोल करेगी। तो आपको 16 दिसंबर को आपका जो पट्टा है उस पर बना है या नहीं बना है, अगर नहीं बना है तो आप उस पर देख सकेंगे कि उस पर मार्क करेगी ग्राम पंचायत की आपका पट्टा किन कारणों से नहीं बना है, और बनेगा तो आपको 16 दिसंबर को वो उपलब्ध हो जाएगा। उसके लिए प्रशासन की और ग्राम पंचायत के द्वारा जोर शोर से तैयारियां की जा रही हैं। और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हैं कमलेश जी, ये स्टाम्प वेल्डर हैं, ये ज़्यादा बता पाएंगे कि सर 16 दिसंबर को जो कैंप लगने जा रहा है ग्राम पंचायत नारायणपुर में, जिस तरीके से जो तैयारियां चल रही हैं, प्रशासन पूर्ण रूप से अलर्ट है। मैडम एसडीएम जो रेणु मीणा जी है उनका भी पूर्ण रूप से सानिध्य में ये चल रहा है। तहसीलदार जी रामचंद्र जी वही पूर्ण रूप से निगरानी बनाए हुए हैं। हालांकि जो और ग्राम पंचायतों में जहाँ पर जो होना चाहिए था, पट्टे जितने देने चाहिए तो वो पट्टे नहीं दे पाए वहाँ पर। अब निगाहें हैं सबकी ग्राम पंचायत नारायणपुर पे, किस तरीके की तैयारियां चल रही हैं आपकी निगाह में, जिस तरीके से आप यहाँ देख रहे हैं?
जी, सम्मानीय राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के द्वारा प्रशासनगांवोंकेसंग अभियान चल रहा है। इसमें ग्राम पंचायतों में पट्टा वितरण जो और ये पट्टा वितरण कार्य है, जैसे काश्तकार हैं जो अपने खाते छटवा सकते हैं, पालनहार योजना है, काफ़ी काम करवा सकते हैं इसमें।
तो आप देख सकते हैं हमारे साथी जो बता रहे थे आपको कमलेश जी कि आप इसमें काफ़ी जो राजस्व संबंधित जो कार्य हैं वो आप अपने निस्तारण करवा सकते हैं उनका। और मैं बता सकता हूँ आबादी विस्तार जो कि गोचर भूमि है या फिर सिवाय चक है, तो आप उसमें आबादी का भी विस्तार तहसीलदार जी को एक आवेदन करके करवा सकते हैं। ग्राम पंचायत के क्षेत्र अधिकार में ये आता है। और भी आप नामांतरण है, अगर शमशान भूमि है वो अगर रिकॉर्ड में दर्ज नहीं है, नामांतरण है, शुद्धिकरण है, रास्ते कटवा सकते हैं, इस तरीके से अनेक कार्य हैं वो आप इन प्रशासनगांवोंकेसंग, जो कि एक मुख्यमंत्री का जो सपना है कि हर व्यक्ति को एक सुविधा मिले और हर व्यक्ति को पट्टा मिले, उसको जो भूमि है, आबादी भूमि है, उसका पट्टा मिले, तो ग्राम पंचायत की पूर्ण रूप से कोशिश है कि जितने ज़्यादा हो सके उतने पट्टे वितरण लोगों को किए जाएं। हमको मालूम चला है कि नारायणपुर ग्राम पंचायत में जिस तरीके से पट्टा आवेदन की जो फाइलें आ रही है, लगभग 200-300 फाइलें अभी तक नारायणपुर ग्राम पंचायत में आ चुकी हैं और जोर शोर से कनिष्ठ लिपिक हैं पूरण गुजर और ग्राम विकास अधिकारी हैं बंशीधर जी, उनके द्वारा उन फाइलों का मॉनिटरिंग की जा रही है, उनको पूर्ण रूप से निस्तारण के लिए उनका प्रयास किया जा रहा है। और मैं आम जनता नारायणपुर से भी एक अपील करना चाहूँगा कि जिस तरीके से जो आवेदन करवा रहे हैं, आवेदन करता है, वो थोड़ा सा ध्यान रखें कि ग्राम पंचायत द्वारा मात्र 500 या 600 रुपये फीस रखी गई है, उसकी पावती रसीद ग्राम पंचायत दे रही है। आप किसी भी जिस तरीके से पट्टों का आवेदन किया जा रहा है तो दलाल या इस तरीके से अपन जो गिरोह है वो सक्रिय हो चुका है कि आप किसी के बहकावे में आकर इस तरीके से ना करें कि किसी को बीस हज़ार, दस हज़ार, तीस हज़ार इस तरीके से अगर आप किसी को दे रहे हैं तो ज़रूर आप अपने ग्राम पंचायत में संपर्क कर सकते हैं। पैसे देने की किसी को कोई आवश्यकता नहीं है, निःशुल्क आपको ये पट्टे दिए जाएंगे। अगर ग्राम पंचायत आपसे 500 या 600 रुपये ले रही तो उसकी भी आपको पावती रसीद दी जाएगी, वो आप अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। और मैं निवेदन करूंगा कि जल्द से जल्द आप ज़्यादा से ज़्यादा जो आवेदन कर सकते हैं वो ग्राम पंचायत में जल्द से जल्द कर सकते हैं, ताकि आपको 16 दिसम्बर को ग्राम पंचायत के द्वारा निःशुल्क पट्टा दिया जाए और मुख्यमंत्री का जो सपना है वो साकार हो सके। कैमरामैन मुरारी मीणा के साथ मैं बिंटू कुमार, देखते रहिए bintu Ki Nazar.